नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। आज आपको लिए चलेंगे महाराष्ट्र। महाराष्ट्र इसलिए नहीं कि वहां कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, स्थिति दिन पर दिन खराब होती जा रही है और लॉकडाउन की स्थिति आ गई है, आज रात से लगने जा रहा है। बात करेंगे वहाँ के राजनीतिक हालात की। दो मुद्दे हैं। एक, devendra फडणवीस ने क्यों दूसरी बार या कहें तीसरी बार मुख्यमंत्री बनने से मना कर दिया, और दूसरा प्रश्न, शरद पवार की एक केंद्रीय मंत्री से क्या बात हुई थी लगभग तीन महीने पहले और उसके बाद का घटनाक्रम। लेकिन उससे पहले जो स्थिति है उसका थोड़ा सा आकलन ज़रूरी है। इस समय महाराष्ट्र में कोरोना की स्थिति बड़ी भयावह होती जा रही है। आपको याद होगा कि कोरोना के पहले दौर में भी जब पिछले साल आया था तब भी महाराष्ट्र की स्थिति बहुत ख़राब थी। इसे आप इत्तेफाक कहें या कुछ और कहना चाहें, जब से Uddhav Thackeray मुख्यमंत्री बने हैं महाराष्ट्र पर कोई न कोई मुश्किल लगातार आती जा रही है या महाराष्ट्र सरकार किसी न किसी वजह से मुश्किल में आती जा रही है, अपने कामकाज को लेकर, कार्यशैली को लेकर, कार्यक्षमता को लेकर। पहले पालघर में साधुओं की हत्या, वो भी पुलिस की मौजूदगी में। उसके बाद सुशांत सिंह राजपूत का केस, उनकी हत्या हुई, उन्होंने आत्महत्या की या क्या है उसकी सीबीआई जांच कर रही है। फिल्म के बहुत से लोगों के ड्रग का मामला सामने आया। उसी समय से मुंबई के पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह विवादों में रहे। फिर उसके बाद जो है कोविड आ गया। कोविड में महाराष्ट्र सरकार का की परफॉर्मेंस कहें या उससे निपटने की जो तैयारी थी सबसे ख़राब पाई गई, इसलिए महाराष्ट्र में स्थिति सबसे ख़राब हुई। और उसका नतीजा ये हुआ कि बड़ी बड़ी संख्या में वहाँ से प्रवासी मजदूरों का पलायन हुआ। उस पलायन को एक तरह से इंड्यूस किया राज्य सरकार ने, क्योंकि उन मजदूरों के लिए न रहने का ठिकाना रह गया, न खाने पीने का, सरकार ने कोई मदद करने से मना कर दिया। आज फिर उसी तरह के दृश्य जो है रेलवे स्टेशन और बस अड्डों पर देखने को मिल रहे हैं। इस बीच में और भी कई चीज़ें हुई और सबसे बड़ी बात जो सबसे ताज़ा घटनाक्रम था अभी ये कोविड की दूसरी लहर से पहले, वो है महाराष्ट्र के गृह मंत्री पर सौ करोड़ की वसूली कराने का आरोप, और उस आरोप में शामिल एक इंस्पेक्टर या सब इंस्पेक्टर कहें, जिसके बचाव में मुख्यमंत्री खुद सामने आए। अब इस पूरे मामले की जांच सीबीआई कर रही है, ये भ्रष्टाचार के मामले की, और एंटीलिया के सामने, मुकेश अंबानी के घर के सामने जिलेटिन की छड़ें पाई गई एक स्कॉर्पियो गाड़ी में, उसकी जांच एनआईए कर रही है। तो दो बड़े मुद्दे हैं जिनमें सरकार घिरी हुई है।
इस दौरान जिस तरह का परफॉर्मेंस रहा है मुख्यमंत्री का, उससे बहुत से लोगों के मन में निराशा जन्मी है कि जिस तरह से वो काम करते हैं। लेकिन चूँकि वो बीजेपी का साथ छोड़कर सेकुलर खेमे में चले गए हैं, इसलिए उनको उस तरह की आलोचना का सामना नहीं करना पड़ रहा है जिस तरह का अगर ये भाजपा और शिवसेना की सरकार होती तो करना पड़ता। लेकिन ये सब बातें अलग हैं। मैं आज जिस मुद्दे पर हम बात करने जा रहे हैं वो ये है कि devendra fadnavis ने तीसरी बार मुख्यमंत्री बनने से मना कर दिया। सरकार बनने की महाराष्ट्र विकास अघाड़ी जो शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस के मिलकर बनी, उसके कुछ समय बाद ही शिवसेना के विधायकों में थोड़ा सा बेचैनी होने लगी और बेचैनी धीरे धीरे बढ़ने लगी कि पार्टी अपनी विचारधारा से हट रही है। तो देखिए, विधायकों के मन में ये सब बातें, विचारधारा, सिद्धांत, नैतिकता, ये सब एक मुलम्मे की तरह होता है। उनका असली लक्ष्य जो होता है कि अगला चुनाव जीतेंगे या हारेंगे। अगर उनको लगता है कि जिस रास्ते पर पार्टी जा रही है उस पर अगला चुनाव हारने की आशंका है, हारेंगे जीतेंगे ये तो पहले से कोई नहीं जानता, लेकिन आशंका है तो फिर उनके अंदर बेचैनी शुरू हो जाती है। तो उस तरह की बेचैनी शुरू हुई। एक फीलर आया बीजेपी के पास कि कुछ विधायक निकलने को तैयार हैं, मिलकर सरकार बना सकते हैं। जब चुनाव के नतीजे आए थे 2019 अक्टूबर में, तो भाजपा और शिवसेना को के गठबंधन को 161 सीटें मिली थी। विधानसभा में बहुमत के लिए 145 सीटों की ज़रूरत होती है। बीजेपी की 105 सीटें आई, उससे उसके पास 12-13 निर्दलीय और छोटे दलों के विधायकों का समर्थन था और है अभी। तो ये लगा कि मिलकर सरकार बन सकती है। दिल्ली से एक तरह की रजामंदी या कहें कि इस पर जो है पॉजिटिव रिएक्शन आया, लेकिन devendra fadnavis ने कहा कि ये करना ठीक नहीं होगा। पूछा गया क्यों, तो उन्होंने कहा कि देखिए, अगर इस समय इस सरकार को गिराया तो शरद पवार और Uddhav Thackeray मिलकर ये मुद्दा बनाएंगे कि मराठियों की सरकार, मराठी मानुष की सरकार गिरा दी। किसने गिरा दी? दो गुजरातियों ने गिरा दी। तो गुजरात और महाराष्ट्र का ये ये जो द्वंद्व है, ये जो प्रतिद्वंदिता है, ये बहुत पुरानी है। जब राज्य एक था, अलग हो रहा था, तब जो लड़ाई शुरू हुई थी वो अभी तक कहीं ना कहीं सामाजिक और राजनीतिक धरातल पर वो वो कांटा अभी बाकी रह गया है। और वो इसलिए भी रह गया है कि मुंबई गुजरात को नहीं मिला, महाराष्ट्र को मिल गया। तो गुजरात के लोग चाहते थे कि अगर उन्हें न मिले तो मुंबई को जो है वो केंद्र शासित क्षेत्र बना दिया जाए, यूनियन टेरिटरी बना दिया जाए, अलग कर दिया जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, महाराष्ट्र को मिल गया। तो ये सेंटिमेंट जो है वो बहुत चलता है महाराष्ट्र में कि गुजरात के लोग जो है अगर उन पर शासन करते हुए दिखें या उनको नीचे गिराते हुए दिखे। तो devendra fadnavis ने कहा कि इसका हमको पार्टी को जो है आगे चलकर नुकसान हो सकता है, तो इस समय सरकार गिराने से हमको कोई फ़ायदा नहीं होगा। तत्काल ज़रूर सरकार हो सकता है बन जाए, लेकिन वो वो फिर राजनीतिक रूप से जो है मुश, मुश्किल आएगी और आगे नुकसान होगा। पार्टी ने फैसला किया कि ठीक है, इस समय सरकार जो है बनाने की कोशिश नहीं की जाएगी। शिवसेना के जो लोग आना चाहते थे उनको संदेश दे दिया गया कि अभी जो है हम इस मूड में नहीं हैं। उसके बाद जो है फिर कोविड आ गया तो सारी बातें पीछे चली गई, कोविड से जूझने का मामला चलता रहा। फिर जो है ये दूसरे मामले आ गए। इसी बीच में लगभग तीन महीने पहले शरद पवार की मुलाकात केंद्र के एक वरिष्ठ मंत्री से हुई और दोनों में और चीज़ों और मुद्दों पर बातचीत के अलावा इस मुद्दे पर भी बात हुई। शरद पवार ने बड़ा साफ साफ उनसे कहा कि Uddhav Thackeray से लगता है उनको, ये शरद पवार का आकलन था कि सरकार चल नहीं पा रही है, वो सरकार ठीक से चला नहीं पा रहे हैं। और ये याद रखिए कि इस सरकार की असली कुंजी वो है शरद पवार के पास। Uddhav Thackeray मुख्यमंत्री भले ही हैं, लेकिन रिंग मास्टर अगर आप कहें इस सरकार का कोई है तो वो शरद पवार है। इसलिए आप देखिए अधिकारी भी उनके पास जाते हैं। ये बात जब ये सौ करोड़ की खुली तब भी ये बताया गया, पुलिस कमिश्नर ने भी कहा कि शरद पवार को भी सूचना दे दी गई थी। तो भाई शरद पवार को क्यों बताया गया था, वो सरकार में तो थे नहीं। लेकिन इसी तरह से हमारा राजनीतिक तंत्र चलता है। तो शरद पवार की ताकत का अंदाज़ा आप इससे लगाइए। तो उन्होंने इस केंद्रीय मंत्री से कहा कि आप अपनी पार्टी में ऊपर बात कीजिए और हम लोग मिलकर सरकार बना सकते हैं। ये बात हुई और कुछ समय बाद वो क्या हुआ, उन्होंने जो वरिष्ठ मंत्री थे उन्होंने जाकर ऊपर बताया नहीं बताया ये पता नहीं है। लेकिन उसके कुछ समय बाद या कहें लगभग ढाई महीने बाद, अभी पंद्रह बीस दिन हो रहे होंगे, गुजरात में मुलाकात हुई शरद पवार प्रफुल्ल पटेल की केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से। हालांकि दोनों तरफ से इसका कोई साफ साफ जो है वो स्वीकारोक्ति नहीं की गई। गृह मंत्री से अमित शाह से पूछा गया कि क्या ये मुलाकात हुई, तो उनका उन्होंने हाँ ना की बजाय ये कहा कि हर बात सार्वजनिक नहीं की जाती। एनसीपी के एक प्रवक्ता ने इसका खंडन किया, बाद में एनसीपी ने माना और मुलाकात हुई थी एक एक उद्योगपति के घर पर अहमदाबाद में। उसमें क्या हुआ ये भी किसी को नहीं मालूम है, लेकिन उसके बाद से आप देखें तो शरद पवार के रवैये में केंद्र सरकार के प्रति लगातार बदलाव आ रहा है। जिस तरह से वो स्टैंड ले रहे हैं, जिस तरह की बातें कर रहे हैं, कोविड को लेकर ही, ख़ास तौर से वैक्सीन की उपलब्धता को लेकर और दूसरे मुद्दों पर Uddhav Thackeray कह रहे हैं केंद्र से सहयोग नहीं मिल रहा है, शरद पवार कह रहे हैं केंद्र से पूरा सहयोग मिल रहा है। तो मामला इतना ये है कि अगर ये कोरोना की दूसरी लहर ना आई होती तो इस समय शायद महाराष्ट्र में दूसरी तरह का राजनीतिक घटनाक्रम चल रहा होता। लेकिन ये लहर, पहली लहर लहर चली गई तो दूसरी भी जाएगी। उसके बाद क्या होगा ये तो भविष्यवाणी करना मुश्किल है, लेकिन इतना निश्चित है कि Uddhav Thackeray की मुश्किलें आने वाले दिनों में बढ़ने वाली हैं। ये जो मामले हैं एनआईए और सीबीआई के पास, इनकी वजह से भी, और राजनीतिक घटनाक्रम जो है, राज, जो राजनीतिक सोच है ख़ासतौर से एनसीपी और शरद पवार के मन में, वो लगता है कि उनको लगता है कि ये गठबंधन जो है लंबे समय तक चलने वाला और लंबे समय तक अगर किसी तरह इसको पाँच साल चला भी लें तो आगे राजनीतिक रूप से किस तरह से फ़ायदेमंद होगा ये समझ में उनको नहीं आता। उसका कारण, कई कारण हैं। वो एक तो कंपटीशन है एनसीपी और कांग्रेस का, भले ही गठबंधन में हो, सरकार भी चलाई हो, लेकिन एनसीपी धीरे धीरे कांग्रेस से बड़ी पार्टी होती जा रही है। फिर शरद पवार के लिए जो असली मुद्दा है वो है अपनी बेटी का राजनीतिक रूप से उसको सेटल करने का, उसको स्थापित करने का। और उनकी बेटी जो है वो राज्य की राजनीति नहीं करना चाहती, वो केंद्र की राजनीति करना चाहती है। तो अगर केंद्र की राजनीति करनी है उनको तो दो ही पार्टियां बचती हैं, राष्ट्रीय दो ही पार्टियां, या तो कांग्रेस या बीजेपी। कांग्रेस में जो स्थिति है उसमें शरद पवार नहीं चाहेंगे कि सुप्रिया सुले वहाँ जाएं। अगर ये करना होता तो बहुत पहले चले गए होते, जब कांग्रेस की ओर से एक फिलर फीलर मिला था कि दोनों पार्टियों का मर्जर हो जाए तो लोकसभा में जो संख्या होगी वो विपक्ष के नेता का पद मिल जाएगा उससे। शरद पवार ने उस समय मना कर दिया था। अब सवाल है कि क्या बीजेपी के साथ शरद पवार का कोई गठबंधन होने वाला है, ये तो पता नहीं, लेकिन हो सकता है। शरद पवार इसके खिलाफ नहीं है, बीजेपी भी इसके खिलाफ नहीं है। बस मुद्दा एक है कि बीजेपी का वर्कर जो है वो एनसीपी के लोगों को, नेताओं को पसंद नहीं करता। ये एक एक रोड़ा है। लेकिन अगर ऊपर से तय हो जाएगा तो फिर कार्यकर्ताओं को मानना ही पड़ेगा। लेकिन फ़िलहाल तो अभी कोरोना का जब तक ये कहर चल रहा है तब तक तो इस दिशा में कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन आप इंतज़ार कीजिए और आपको बहुत जल्दी, या कहें कि ये कोरोना की लहर के पीक होने के बाद जैसे ही मामला शांत होगा कोरोना का, आपको राजनीतिक बम फूटता हुआ दिख सकता है।
तो एक तरह से कह सकते हैं कि कोरोना की दूसरी लहर ने Uddhav Thackeray को बचा लिया है या जीवन दान दे दिया है, उनका कवच बनकर खड़ी हो गई। लेकिन वो कहावत है ना कि बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी। तो Uddhav Thackeray के लिए आने वाले दिन मुश्किल भरे होंगे, इतना तो निश्चित रूप से कहा जा सकता है। वो मुख्यमंत्री पद पर बने रहेंगे या नहीं बने रहेंगे, ये तो भविष्य बताएगा, लेकिन उनकी गद्दी डावाडोल है, इतना कहा जा सकता है। तो तब तक इंतज़ार कीजिए, अगले अंक में फिर मिलेंगे। लेकिन जाते जाते इतना ज़रूर कहूँगा कि इस चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।